Asbestos का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Asbestos जो है वो खनिज सिलिकेट होते हैं, यानी कि नेचुरली ऑकरिंग मिनरल्स होते हैं, जो कि बिल्कुल बारीक फाइबर या खनिजों से बने हुए होते हैं और ये नेचुरली जो है हीट के, फायर के और बहुत सारे केमिकल्स के रेजिस्टेंट होते हैं, यानी कि इन पर जो है हीट का, फायर का और केमिकल्स का असर नहीं होता है। ऐसे जो ये खनिज होते हैं या जो खनिज सिलिकेट होते हैं, इनको Asbestos कहा जाता है और इनका इस्तेमाल जो है वो अलग-अलग उद्योगों में किया जाता है, जहाँ पर आग या इंसुलेटर के रूप में इनका इस्तेमाल किया जाता है, जिससे कि ये एसिड में भी नहीं घुलते हैं या फिर इनमें जो है आग को रोकने की या फिर गर्मी को रोकने की क्षमता होती है। हालांकि ज़्यादा लंबे समय तक इनके संपर्क में आने से बहुत सारी बीमारियां और बहुत दिक्कतें हो सकती हैं, इसलिए इनको काफ़ी रेगुलेटेड माना जाता है और काफ़ी कंट्रीज़ में इनको बैन भी किया गया है और जहाँ पर इस्तेमाल भी होता है तो वो नियम कायदों के अनुसार होता है। तो Asbestos जो है वो एक नेचुरली ऑकरिंग मिनरल्स होते हैं जो फाइन और ड्यूरेबल फाइबर से बने हुए होते हैं और ये आग को और केमिकल्स को और बहुत सारी चीज़ों के प्रतिरोधी होते हैं, यानी कि उनका इन पर असर नहीं होता है। तो इनको Asbestos कहा जाता है। यह वीडियो शैक्षणिक उद्देश्य से बनाया गया है। हम किसी भी प्रकार की कोई मेडिकल सलाह इस चैनल पर नहीं देते हैं। किसी भी चीज़ का इस्तेमाल करने से पहले उसके विशेषज्ञ से जानकारी लें और उसके बाद ही उस चीज़ का इस्तेमाल करें। यह वीडियो शैक्षणिक उद्देश्य से बनाया गया है और इसमें आपको सिर्फ Asbestos का मतलब बताया गया है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।